नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Atul Maurya. आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे UP Scholarship फॉर्म का Status कैसे चेक करते हैं। अगर दोस्तों आप यूपी से हैं और आपने UP Scholarship का फॉर्म भरा था तो एक बार आप ज़रूर अपने फॉर्म का Status चेक करें। अगर उसमें कुछ कमी है तो उसको सही करवा लें ताकि आपका स्कॉलरशिप आ जाए। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको इस पोस्ट का लिंक मिल जाएगा। इस पोस्ट पर आकर आप अपने स्कॉलरशिप का Status चेक कर सकते हैं। अब आप थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर आपको UP Scholarship का ऑफिशियल वेबसाइट मिल जाएगा। आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप स्कॉलरशिप के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। अब आप स्टूडेंट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको फ्रेश और रिन्यूअल का दो ऑप्शन मिलेगा। आप जो भी फॉर्म भरे थे उसको चूज कीजिए। यहाँ पर हमने रिन्यूअल फॉर्म भरा था तो यहाँ पर हम रिन्यूअल पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप अपनी क्लास के अनुसार ऑप्शन को चूज कर लीजिएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपके सामने इस तरह का विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ, यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन संख्या भरना है। इसके बाद आपको जन्मतिथि अपना डालना है। इसके बाद नीचे आपको पासवर्ड डालना है। ये पासवर्ड दोस्तों आपको जब फॉर्म भर रहे थे एक पासवर्ड क्रिएट किया होगा, वो पासवर्ड आपको यहाँ पर फिल करना है। पासवर्ड फिल करने के बाद आपको यहाँ देख सकते हैं एक कैप्चा कोड दिख रहा होगा। ऐसे इसी तरह आपको भी एक कैप्चा कोड दिख जाएगा। उस कैप्चा कोड को नीचे कैप्चा कोड में भर देना है। कैप्चा कोड डालने के बाद आपको नीचे सबमिट का एक बटन दिख रहा है, उस पर क्लिक कीजिए। अब आप UP Scholarship में लॉगिन हो जाएंगे। आपका फॉर्म यहाँ पर खुल के आ जाएगा। अब आपको लेफ्ट साइड में चेक करंट Status का एक बटन दिख रहा है, उस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर देख सकते हैं पॉपअप आ चुका है। हम इस लिंक पर क्लिक करते हैं। जैसे ही हमने क्लिक किया देख सकते हैं हमारे फॉर्म का Status खुलकर आ चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन कब हुआ था, कंप्लीट है, फाइनल सबमिशन कब हुआ और दोस्तों बैंक से वेरीफाई हो चुका है। यहाँ पर सारा का सारा यहाँ Status दिख रहा है, लेकिन यहाँ करंट Status में कुछ कमी दिख रही है जिसे हमें सही करवाना है। तो दोस्तों इसी तरह आप भी अपने स्कॉलरशिप का फॉर्म का Status चेक कर लीजिए, कोई दिक्कत है तो उसे सही करवा लीजिए। तो दोस्तों अब आप जान चुके होंगे कि UP Scholarship का फॉर्म का Status कैसे चेक करते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं आपको एक दूसरे वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।